सरोकार।
ऑस्ट्रेलिया के प्रधानमंत्री एंथनी अल्बनीज का भारत दौरा। ऑस्ट्रेलिया के प्रधानमंत्री ने ऑस्ट्रेलिया और भारत को बताया पार्टनर। पीएम मोदी ने महिलाओं के आर्थिक सशक्तिकरण पर बजट के बाद वेबिनार को किया संबोधित, कहा नारी शक्ति भारत की अनमोल शक्ति है। योगी सरकार की कैबिनेट बैठक कई अहम प्रस्तावों पर लग सकती है मुहर। तेलंगाना सी एम की बेटी के कविता का दिल्ली में धरना, महिला आरक्षण बिल की मांग। उमेश पाल हत्याकांड के आरोपी साबिर के भाई की मिली लाश, बहन के घर छिपकर रह रहा था जाकिर। नमस्कार, मैं हूं मयूरी श्रीवास्तव, आप देख रहे हैं प्राइम टीवी। वक्त हो गया है उत्तर प्रदेश की बड़ी खबरों का। पीएम मोदी ने महिलाओं की आर्थिक सशक्तिकरण पर बजट के बाद वेबिनार को संबोधित किया, जिसमें आने वाले समय में महिलाओं को आर्थिक सशक्तिकरण दिलाने को लेकर चर्चा की, जिसका उद्देश्य महिलाओं के स्वामित्व व्यवसायों के सतत विकास के लिए सही मार्ग तैयार करना है। साथ ही इस वेबिनार को संबोधित करते हुए पीएम ने कहा, नारी शक्ति भारत की अनमोल शक्ति है।
पिछले कुछ वर्षों में भारत ने जिस प्रकार Women Empowerment के लिए काम किया है, आज उसके परिणाम नजर आने लगे हैं। आज भारत में ऐसे अनेक क्षेत्र हैं जिनमें महिला शक्ति का सामर्थ्य नजर आता है। जिन करोड़ों लोगों को मुद्रा लोन दिए गए, उनमें से करीब सत्तर प्रतिशत लाभार्थी देश की महिलाएं हैं। ये करोड़ों महिलाएं अपने परिवार की आय ही नहीं बढ़ा रही हैं, बल्कि अर्थव्यवस्था के नए आयाम भी खोल रही है।
शाहजहांपुर के खन्नी धर्मशाला का खन्नी सभा द्वारा भव्य होली मिलन समारोह आयोजित किया गया। कार्यक्रम में मुख्य अतिथि वित्त मंत्री सुरेश कुमार खन्ना रहे। खन्नी समाज के लोगों के साथ यूपी वित्त मंत्री सुरेश खन्ना ने फूलों की होली खेली और गले मिलकर होली की शुभकामनाएं दी। समारोह में बच्चों द्वारा विभिन्न सांस्कृतिक कार्यक्रमों की प्रस्तुति दी गई। कार्यक्रम को संबोधित करते हुए सुरेश कुमार खन्ना ने कहा कि सच्चे मन से गले मिलकर सारी बुराइयों को भूलकर होली की खुशियां बांटनी चाहिए।
होली के दूसरे दिन ये होली मिलन का कार्यक्रम होता है और हम समझते हैं कि पूरे शहर में जितने होली मिलन कार्यक्रम होते हैं, फूलों की होली यहीं खेली जाती है। होली के इस पावन पर्व पर हम अपने शहरवासियों को और प्रदेशवासियों को बधाई देते हैं। यही एक ऐसा त्यौहार है जो हम एक दूसरे से गले मिलके दूसरों को शुभकामनाएं देते हैं। हम सभी लोगों को विशेष रूप से बधाई देते हैं और सभी का सही आग्रह है कि तमाम गिले शिकवे मिटाकर जो हम गले मिलते हैं वो सही मायने में पवित्र भाव।
संभल में नगर पालिका परिषद पर करोड़ों रुपए का घोटाले का आरोप लगा है। वहीं आठ दिन से लगातार सभासदों का धरना जारी है। बता दें कि इससे पहले भी नगर पालिका परिषद के अधिकारियों पर भ्रष्टाचार के आरोप लग चुके हैं, जिसके बाद शासन ने एस डी एम एस डी एम को सस्पेंड कर दिया था। बता दें कि सभासद सभी विकास कार्यों की जांच करा के भ्रष्टाचार के मामले पकड़ने के लिए जांच की मांग उठा रहे हैं, जिसको लेकर उनका धरना प्रदर्शन जारी है। लेकिन अभी तक किसी अधिकारी ने कोई संज्ञान नहीं लिया है। बाहर से आए आगंतुक महिलाओं ने भी समाज कल्याण समिति के राष्ट्रीय अध्यक्ष जितेंद्र वर्मा का समर्थन दिया है। बता दें आपको, सभासदों का धरना लगातार जारी है। नगरपालिका परिषद पर करोड़ों रुपए घोटाले का आरोप लगा है।
रहा हूँ। इसका भारत सरकार ने सब्जेक्ट पब्लिक ग्रीवेंस जारी किया है। गृह मंत्रालय से एफ सी आर ए और पी एम ओ में ऑफिस में मेरा रजिस्ट्रेशन है, जो भारत सरकार का हमेशा आभारी रहूँगा। ये मुझे धरने की जो सूचना मिली है, अफसोस के साथ कहना पड़ता है, धरने प्रदर्शन किसी भी तरह के इस जब ही होते हैं जब कहीं गड़बड़ घोटाला होता है या कोई हमारा कर्मचारी या अफसर बात नहीं मानता है या कार्य विकास सही नहीं होता है, तभी ये धरने दी जाते हैं।
आठ दिन हो लिए इसके लिए, आठ दिन हो लिए।
हाँ, आठ दिन हो गए इसको धरने को, मगर अभी तक इसका कोई समाधान नहीं निकला। नगर पालिका के कर्मचारियों ने जो।
वो ऑफिस में बैठ के और चले गए। और रहा सवाल इस चीज़ का कि धरना किस चीज़ का, धरने में वो दो करोड़ चौवन लाख चौदह हज़ार दो सौ नवासी रुपये का दोष सिद्ध हो चुका है उस पर, और दो करोड़ तीन लाख सड़सठ रुपये का एक आरोप है उस पर, जो उसने ट्रांसफ़र किया दूसरे खाते से निकाल के दूसरे खाते में ट्रांसफ़र किया पैसा।
किन लोगों ने करा है?
चंचल कुमार, अधिशासी अधिकारी रामपाल यादव।
जी जी, कौन है वे? अच्छा अच्छा अच्छा।
ये कब का घोटाला है?
ये दो हज़ार अट्ठारह उन्नीस का घोटाला। दो बैलेंस शीटें बना रखी हैं इन्होंने, सी ए रामपुर से बनवाई है आपकी। अब जब एक बात ये बताइए, हर साल ऑडिट हो गया, ऑडिटर आप उसको ताला।
आपको बता दें, संभल में नगर पालिका परिषद पर करोड़ों रुपए के घोटाले का आरोप लगा है। वहीं आठ दिन से लगातार सभासदों का धरना भी जारी है। बता दें कि इससे पहले भी नगर पालिका परिषद के अधिकारियों पर भ्रष्टाचार के आरोप लग चुके हैं, जिसके बाद शासन ने ए डी एम एस डी एम को सस्पेंड कर दिया था। बता दें कि सभासद सभी विकास कार्यों की जांच करा के भ्रष्टाचार के मामले पकड़ने के लिए जांच की मांग उठा रहे हैं, जिसको लेकर उनका धरना प्रदर्शन जारी है। लेकिन अभी तक किसी अधिकारी ने कोई संज्ञान नहीं लिया है। बाहर से आए आगंतुक महिलाओं ने भी समाज कल्याण समिति के राष्ट्रीय अध्यक्ष जितेंद्र वर्मा का समर्थन दिया है। अलीगढ़ में बी जे पी कार्यकर्ता की दबंगई सामने आई है। एक बी जे पी कार्यकर्ता का दबंगई दिखाते हुए वीडियो सोशल मीडिया पर तेजी से वायरल हो रहा है, जिसमें कार्यकर्ता एक युवक का सर पकड़कर दबंगई दिखाता नजर आ रहा है। बता दें, बी जे पी कार्यकर्ता ने एक युवक का सर पकड़ा, जिसके बाद पीड़ित ने कार्यकर्ता की गाड़ी को रोकने का प्रयास किया तो उसने दबंगई दिखाते हुए कहा कि जो करना है कर लो। दबंगई का ये वीडियो सामने आया है, जो अब तेजी से वायरल हो रहा है। औरैया शहर कोतवाली के अंतर्गत नेशनल हाईवे इंडियन ऑयल चौकी स्थित पर बड़ा हादसा हुआ है, जिसमें सात लोग गंभीर रूप से घायल हो गए हैं। बता दें कि कानपुर देहात की ओर से आ रहे तीन बाइक सवार को ऑटो चालक ने ओवरटेक के दौरान टक्कर मार दी, जिससे बाइक सवार सड़क पर जा गिरे और गंभीर रूप से घायल हो गए। साथ ही ऑटो पर बैठी सवारी भी गंभीर रूप से घायल हो गई। बता दें कि स्थानीय लोगों ने घटना की सूचना पुलिस को दी, जिसके बाद पुलिस ने मौके पर पहुंचकर सभी घायलों को अस्पताल में भर्ती कराया।
आपका?
पवित्री कुमारी।
ये एक्सीडेंट कैसे हुआ, कहाँ से कहाँ जा रही थी?
हम लोग इधर से जा रहे थे महाराजपुर से इटावा साइड।
हम्म हम्म फिर कहाँ पर एक्सीडेंट हुआ है?
हाँ,
आपके साथ में कौन कौन था?
हम लोग तीन जने हैं।
हम्म कहाँ अपनी कहाँ जा रही थी आप? मायके जा रही थी क्या?
हाँ।
क्या नाम आपका?
राम किशोर।
रामकृष्ण जी, कहाँ से कहाँ जा रही थी आप?
फतेहपुर जा रहे थे अपने घर।
अ, पिताजी का नाम क्या है?
कन्हैया लाल।
कन्हैया लाल। कहाँ से बैठे थे आप?
मैं यहीं से बैठा था, आए तो हम फिरोजाबाद से थे, बस से आए थे।
हाँ,
यहाँ चौराहे से फिर आप ये बोले सब लोग थे साथ में, बोले चलते ऑटो से निकल के सिकंदरा तक।
ये लोग जो साथ में ये तुम्हारे आपके साथ नहीं थे?
नहीं, अलग अलग थे।
सवारी थी, कितनी सवारी बैठी थी ऑटो में?
उसमें ऑटो में थे तीन लोग तो हम आगे थे
हम्म।
और पीछे।
शायद तीन ही चार पीछे थे।
तो आपको यहाँ पर कौन लाया?
ये सब ले आए थे, साहब थे, तो बीट वाले थे, वो लेके आए।
नाम आपका?
संदीप कुमार।
संदीप जी, कहाँ से कहाँ जा रहे थे आप?
मैं महाराजपुर कानपुर देहात से बोल रहा हूँ।
हम्म।
मैं जा रहा हूँ सोनबरसा, मेरी ससुराल है।
हम्म।
वहाँ मैं जा रहा हूँ तो रॉन्ग साइड से एक आ गया ऑटो, तो बिल्कुल स्लो जा रहा, उसने टक्कर मार के मेरे को मार दी।
हम्म।
तीन लोग सवारी थे, एक महिला थी और एक ड्राइवर था, तो मैं बैठा था बीच में।
ये जो ये जो महिला है, यह कौन है आपकी?
मेरी पत्नी है, धर्म पत्नी, मेरा भाई है छोटा वाला।
और ये आपके साथ में हो? हम्म।
तो मैं जा रहा तो उल्टा साइड में उसने रॉन्ग साइड ने पिए थे दारू, तो उसने शॉर्ट रॉन्ग साइड में टक्कर मार दी। बस मैं इतनी कहना चाहता हूँ, क्षमा करता हूँ।
करें।
मेरा भी बच्चा एक छोटा था, उसको भी चोट लगी, तीन साल का बच्चा है।
इटावा आप किसके पास जा रहे थे, किसके यहाँ जा रहे थे?
मैं ससुराल।
ये बाइक और टेम्पो के बीच में टक्कर हुई थी, तो उसमें कुछ लोग सिकंदरा के हैं, कुछ खान अकबरपुर देहात के हैं। उन लोगों के आपस में टक्कर हुई थी। टोटल सात लोग आए हैं यहाँ पे, तो उसमें से दो को थोड़ा गंभीर चोट है, उनको रेफर किया गया।
क्या उपचार चल रहा है, क्या है?
उनका उपचार यहाँ पे चल रहा है, इनको भर्ती किया गया है तो उनका उपचार चल रहा है। बाकी लोगों का दो गंभीर चोट थी, उनको रेफर किया गया।
हरदोई के पचदेवरा इलाके में भतीजी के साथ दुष्कर्म और गला दबाकर हत्या करने वाला चाचा पुलिस मुठभेड़ में घायल हुआ है। वारदात के बाद आरोपी को पुलिस ने गांव के बाहर से गिरफ्तार किया था, जिसके बाद आरोपी को डॉक्टरी परीक्षण के लिए लाया गया था, जहां रास्ते में शौच के लिए रुकने पर आरोपी आरक्षी की राइफल छीनकर भागा और पुलिस पर फायरिंग करने लगा। पुलिस की जवाबी फायरिंग में पैर में गोली लगने से वो घायल हुआ है, जिसे उपचार के लिए अस्पताल में भर्ती कराया गया और मामले में आगे की कार्रवाई जारी है।
पचदेवरा का कृष्णा पाठक है, इसके द्वारा कल रात जघन्य घटना कारित की गई थी। उससे संबंधित जो भी एविडेंस थे वो सब रात में और सुबह बरामद किए गए और इसको लगभग साढ़े बारह बजे पचदेवरा से ही गिरफ्तार किया गया था। पुलिस द्वारा मेडिकल इत्यादि कराने के लिए इसको थाने से लाया जा रहा था। फिर रास्ते में नारायणपुर के पास इसने पेशाब करने के बहाने गाड़ी से उतरना चाहा और कांस्टेबल की राइफल लेकर के भाग गया। करीब दो ढाई सौ मीटर दूर पीछा किया गया तो एक झाड़ी की आड़ से इसने पुलिस पर फायर किया। आत्मरक्षा में पुलिस द्वारा जवाबी फायर कर हिकमत अमली से इसको पकड़ा गया। इसके पैर में गोली लगी है। अभी ये।
उत्तर प्रदेश की खबरों में इतना ही। आगे आपसे फिर होगी मुलाकात, तब तक के लिए बने रहिए प्राइम टीवी के साथ। नमस्कार।